तो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel garden girl में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे गोल्डन साइप्रेस के बारे में। तभी इसको लगाने का बहुत ही अच्छा मौसम है, अभी बारिश पड़ चुकी है तो अभी मौसम फ़र्क है, मौसम ठंडा हो चुका है, तो अभी इसको आप लगा सकते हो। तो इसको लगाने का बिल्कुल सही टाइम है। अगर आप इसको गर्मी में लगाओगे, तेज़ धूप में लगाओगे तो आपका प्लांट्स ग्रो नहीं होएगा। इसीलिए अभी बारिश पड़ चुकी है, मौसम का बहुत सारा फ़र्क पड़ चुका है, मौसम ठंडा हो चुका है, तो अजी इसको अभी हम लगाने वाले हैं। तो हमारे पास कहीं ऑर्डर आया था, हम ऑर्डर के में प्लांट्स के लिए लगाने के लिए जा रहे हैं। तो अभी आपने अपने घर के अंदर आप लगाना चाहते हो गोल्डन साइप्रेस, तो अभी लगाने का बिल्कुल सही टाइम आप लगा सकते हो। तो अभी हमने जो इसको गाड़ी में अपने जो प्लांट्स है सभी को रख लिया है, आप देख सकते हो। हमारे पास तीन साइप्रेस हैं और एक मोरपंखी है। तो उसको कैसे लगाते हैं, कैसे केयर करनी है, तो आगे हम वीडियो में दिखाएंगे आपको। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लेना। तो आगे हम कैसे लगाते हैं, वहाँ पे घर पे जाके पहुँच के जहाँ पे आपने लगाने हैं, हमारे पास ऑर्डर आया हुआ है, तो आपको फुल दिखाएंगे कि आपने कैसे ये अपने जो प्लांट्स है वो लगाने हैं। तो अभी हम वहाँ पे जा रहे हैं। तो दोस्तों, अभी हम वहाँ पहुँच चुके हैं घर के अंदर। तो हमने जो प्लांट्स है वो उतार लिए हैं। तो अभी हम इसके लिए जो हमारा देख सकते हो कि अभी लगाने के लिए हम जो मिट्टी है उसकी खुदाई कर रहे हैं। तो इसी तरह आपने देखो बहुत ही अच्छा है, इसको हमने कम से कम डेढ़ दो फुट हमने इसको जो डुंगाई है उसकी हमने इसको मिट्टी के वो निकाल रखा है। तो हमने एक वहाँ लगाना है और एक आगे लगाएंगे। तो हमने ये तीन साइप्रेस लगाना है और एक मोरपंखी। तो आपने इसकी जो देख सकते हो कि हमने इसको निकाल रही है पॉट से। तो जब भी आपने निकालना है इसको पॉट से, तो आपने इसका ध्यान रखना है कि आपकी जो पूरी मिट्टी है वो इसकी साथ में हो। इसकी जो जो रूट्स हैं, जो मिट्टी है वो इसके साथ ही रहनी चाहिए। देखो पॉट में पूरा का पूरा जो मिट्टी है साथ में इसी तरह निकलनी चाहिए। अगर आपने हाफ मिट्टी इसके पॉट के बीच रह गई और कुछ मिट्टी आपने निकाल ली तो आपका प्लांट्स बिल्कुल नहीं चलेगा और कम चांस है उसको चलने के। इसलिए आपने इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। जब भी आप इसको पॉट में निकालोगे तो फुल मिट्टी जैसे आप देख सकते हो इसकी पूरी गाची है जो इसी तरह रहनी चाहिए, जैसे आपको देख रहे हो कि हमारे जो साइप्रेस है इसके साथ रह रही है। तो उसके बाद आपने खुदाई करनी है और उसके बाद इसको अपने रख के धीरे धीरे जो लगा देना है। तो जो हमारे माली इनको अभी लगा रहे हैं, आप देख सकते हो। तो इसको प्यार से आराम से ही रख कर लगाना है, आपने जल्दबाजी नहीं करनी है। तो इन चीज़ का आपने खास ध्यान रखना है, इसको ठंडे ही मौसम में लगाएं। तो हमने इसको अभी रख दिया, तो आप देख सकते हो अच्छा और प्यारा भी लग रहा है। तो इसकी जो गाची है पूरे अच्छे से हमारे इस जो खड्डे में है पूरे अच्छे से वो फिट बैठ गई है और देख सकते हो पूरा आराम से इनको अच्छा खासा जो हमें पहुंच चुका है। तो आपकी जो आपका जो धरती है जो आप जहाँ पे लगाना चाहते हो मिट्टी में, तो इतना ही नीचे रहना चाहिए। अगर आपकी जो गाची अपने टोआ कम गुड़ाई कम की है तो ऊपर रहेगी तो आपका प्लांट्स नहीं चलेगा, पानी की भी इसमें दिक्कत रहेगी। इसीलिए आपने जो आपने जो टोआ करना है, जो आपने गुड़ाई करनी है, खुदाई करनी है, तो वो आपने इसी तरह करनी है। आपने थोड़ी सी आप नुगाई अच्छे से कर लो और इसको आप इसी तरह लगा सकते हो। तो आगे हम जहाँ पे भी लगाएँगे तो एक हम आगे यहाँ पे लगा देंगे और एक वहाँ लगा देंगे। इसी तरह जैसे मैंने अभी आपको लगा कर दिखाया तो हमने जो तीनों के तीनों साइप्रेस हमने लगा दिए हैं। इसी तरह जैसे मैंने आपको पहले वाला साइप्रेस लगा कर दिखाया था। और आपने जब भी पॉट से अपना साइप्रेस निकालना है तो इनकी जो मिट्टी है, गाची है, वो अच्छे से रहनी चाहिए। तो आगे हम इधर लगा रहे हैं मोरपंखी। तो देख सकते हो इनके लिए भी जो टोआ है वो हो रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा और प्यारा प्लांट्स है। इसकी भी आप देख सकते हो कि मिट्टी है वो भी इसमें निकाल रहे हैं। तो आगे हमने एक मोरपंखी पहले से लगाई हुई थी और हमें लगा, लगाई थी ये। अब ये पूरे अच्छे से चल पई है, इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छे से हो चुकी है। तो आगे हमने वो जो साइप्रेस है वो सभी लगा दिए हैं। इसी तरह आप भी लगा सकते हो और इन चीज़ों का आपने खास ध्यान रखना है कि जो इसकी जो प्लांट्स जो हमने इसको पॉट में निकालेंगे तो उनका आपने खास ध्यान रखना है, उसकी गाची है वो इसी तरह रहनी चाहिए। तो देख सकते हो काफ़ी अच्छे और प्यारे लग रहे हैं, तो आप भी अपने घर के अंदर लगा सकते हो। तो आगे हम जो मोरपंखी है उसको लगा रहे हैं और उनकी जो पॉलीथीन है उसको हमने उखाड़ दिया है। तो दोस्तों एक चीज़ का आपने खास ध्यान रखना है, जब भी आप प्लांट से लगाना है तो उसमें पानी आप बिल्कुल ना लगाएँ। अगर पानी नहीं लगाओगे तो ये सख्त हो जाएगी, सख्त होने के कारण ये इसके साथ ही रहेगी। अगर आप पानी लगाओगे, पानी लगाकर इसको उखाड़ दोगे तो ये अपनी मिट्टी है वो ऐसी तरह सख्त नहीं रहेगी और आपकी जो ये मिट्टी है वो टूट भी सकती है। तो इस चीज़ का आपने खास ध्यान रखना है। तो अभी इसको हम इसके अंदर ही लगा देंगे। पूरा पूरा जो हमने खड्डा है वो लगा लिया है। तो इनके पास और भी प्लांट्स लगे हुए हैं, आप देख सकते हो। ये पाइन का भी बहुत ही अच्छा है और मोरपंखी भी लगा हुआ है पॉट में, काफ़ी अच्छे से फैला हुआ है और इसकी ग्रोथ भी अच्छी हो रही है। और जैस्मिन कली भी लगा हुआ है जिसको हम मोगरा कली बोलते हैं। तो अभी हम इसको लगा दिया है, देख सकते हो अभी हल्की हल्की मिट्टी लगा के इसको अच्छे से भर देंगे तो ये बहुत ही अच्छे और प्यारे लग जाएंगे, आप देख सकते हो। इसी तरह आप भी अपने घर के अंदर ये सभी के सभी आप इसी तरह लगा सकते हो। गोल्डन साइप्रेस लगाने का भी बिल्कुल सही टाइम है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलेंगे नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।